Hello friend, जैसे देख पा रहे हैं आज मेरे पास है T V S Apache R T R one sixty four V और आज इसमें जो कस्टमर का प्रॉब्लम, इसमें जो इरिटेटिंग हो रही है, कस्टमर बोल रहे हैं कि इसका इंजन बहुत ज़्यादा हीट हो रहा है, जबकि इसमें मैंने दो तीन तरह का जो सिचुएशन यूज किया है, इसमें प्रॉब्लम जो फेस हो रही है कि इंजन बहुत ज़्यादा Hitting Problem हो रहा है। तो इसमें ऑयल फिल्टर भी नया डालें, इसका जो पहले टेन डब्ल्यू थर्टीन का ऑयल डाले थे, पतला ग्रेड जो होता है, तो उससे भी इंजन का Hitting Problem जो सॉल्व नहीं हुआ। उसके बाद से क्या हुआ, इसमें ग्रेड मैंने चेंज कर दिया, ट्वेंटी डब्ल्यू फोर्टी और फिफ्टी भी यूज करके देखा दो तीन सर्विस में, बट इंजन का प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ हीटिंग का। तो आज इसमें क्या करेंगे, इसके जो ऑयल का कूलेंट होता है, यहाँ पे इस जगह पे ऑयल कूलर लगा हुआ है, इसको open करेंगे और इसमें देखेंगे कहीं से इरिटेटिंग का प्रॉब्लम होगा, कहीं से लीकेज, या फिर ये जो हीटिंग का प्रॉब्लम क्यों होता है, या फिर इस ये जो टू हंड्रेड फोर बी और वन सिक्सटी फोर बी में ये जो चीज़ दिया हुआ है ये काम का है ये एक्चुअल या फिर दिखावे के लिए इस तरह से यहाँ पे अटैच कर दिया है। तो यहाँ पे दो पाइप इस तरह दिखा दिख पा रहा होगा इस जगह पे। तो ये है सिर्फ एक इनपुट और एक आउटपुट, तो कैसे काम करता है उसी के बारे में डिटेल में बात करेंगे, तो video बहुत ही interesting होगी। और सबसे इंपॉर्टेंट ये जो ऑयल कूलेंट है और नॉर्मल बाइकों में, अदर बाइकों में 160 नॉर्मल में लग पाएगी, 180 नॉर्मल में लग पाएगी या नहीं, उसी के बारे में डिटेल में बात करेंगे, तो video बहुत ही interesting होगी। तो video अच्छी लगी तो video को like कर दीजिएगा, share कर दीजिएगा और मेरे चैनल को जरूर से जरूर subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए फट से ऑयल कूलेंट को खोलते हैं और आपको हम दिखाते हैं कि नॉर्मल बाइक में अगर इंस्टॉल करना ऑयल कूलेंट तो कैसे आप इंस्टॉल कर सकते हैं और इसको खोलने के लिए कौन-कौन से नट हमें खोलना पड़ेगा और ये एक्चुअल कैसे work करता है उसी के बारे में डिटेल में बात करेंगे। तो चलिए फट से video को शुरू करते हैं और प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए, सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। पर डे इसी तरह से टेक्निकल वीडियो ला रहे हैं, तो आप लोग का भी फर्ज बनता है कि चैनल को subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। चलिए फट से video को शुरू करते हैं और आगे का प्रोसेस आपको हम बताते हैं कि हीटिंग का प्रॉब्लम कैसे आप सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले इसका जो ऑयल कूलेंट खोलने के लिए छः बोल्ट open करना पड़ेगा। सबसे पहले यहाँ पे दो एट एम एम का है, एक दो, दो यहाँ पे टेन एम एम, एक यहाँ, एक यहाँ और दो इसके अपोजिट साइड। क्योंकि देखिए जब भी इसका ऑयल कूलेंट का जो कूलर होता है इसको हम open करेंगे तो इसका आउटपुट और इनपुट, देखिए इसका जो कैसे मैकेनिज्म काम करता है इसको open करने के बाद ही आपको डिटेल में समझा पाएंगे। एक तरफ से क्या होता है कि ऑयल इधर से जाता है, कुछ देर तक यहाँ रुकने के बाद क्या होता है इधर से जो एयर जाता है उससे हमारा जो ऑयल ठंडा होता है, फिर आउटपुट साइड से इधर से नीचे होते हुए हमारे इंजन में फिर ऑयल आ जाता है। तो कौन सा आउटपुट है कौन सा इनपुट है खोलने के बाद ही आपको हम डिटेल में बताते हैं कैसे work करता है, क्या मैकेनिज्म है, फ़ायदा इसके अंदर है या फिर नहीं है, ऑयल कूलर वाला ज़्यादा फ़ायदेमंद है या फिर ऑयल कूलेंट जिसमें यूज होता है वो ज़्यादा फ़ायदेमंद है, डिटेल में बता देंगे, कन्फ्यूजन एकदम हम दूर करने वाले हैं। तो सबसे पहले एट एम एम के दो बोल्ट है, इसको open करेंगे, कहाँ पे ओरिंग है कहाँ पे ऑयल सील लगा हुआ है डिटेल में बात करेंगे। वाइब्रेशन भी बहुत जब समय फील होता है, ये जो वाइब्रेशन होता है इसके बारे में भी डिटेल में बात करेंगे। दो एट एम एम के बोल्ट को open करते हैं आठ के टी से, तो दोनों एट के एम एम के बोल्ट एक यहाँ एक यहाँ, इसको open करते हैं, फिर आगे प्रोसेस आपको हम बताते हैं।
ये खुल गया। इसको खोलने के बाद यहाँ से ऑयल का लीकेज नहीं करेगा। और देखिए कि यहाँ पे पतला ओरिंग है इस जगह पे, शायद आपको कैमरे में दिख पा रहा हो यहाँ पे। तो इसको हम open करते हैं, फिर आपको हम डिटेल में बताएंगे। ये देखिए यहाँ पे एक पतला ओरिंग लगा हुआ है। अब अपोजिट साइड का ये दो एट एम एम के बोल्ट को open कर लेते हैं। तो इधर अपोजिट का भी दो एट एम एम का बोल्ट खोलते हैं। कंपनी फिटेड है, कंप्लीट टाइट है। तो यहाँ से इस दोनों पाइप को open करेंगे। तो दोनों एट एम एम का बोल्ट open हो गया। इस पाइप को हम यहाँ से साइड कर लेते हैं। तो देखिए ये हमारा इधर से ऑयल आता है और उधर से जाता है। यहाँ से देखिए ऑयल का लीकेज हो रहा है। तो ये दोनों टेन एम एम के बोल्ट को open करते हैं, फिर हमारा कूलेंट जो बाहर निकल आएगा। तो फ्रेंड इसके जो दोनों एट एम एम का इधर से बोल्ट open कर दिए हैं और यहाँ पे जो दो टेन एम एम के बोल्ट है इसको open करना पड़ेगा। तो दोनों बोल्ट को खोलते हैं और कूलर जो हमारा ये बाहर निकलेगा, फिर आपको हम प्रोसेस बताएंगे इसके अंदर भी। तो यही 1200 एम एल जो रिकमेंडेड, कंपनी रिकमेंडेड इसमें इंजन ऑयल है, यहाँ पे आपको दिख पा रहा होगा। तो एक लीटर के करीब इसके अंदर होता है और 200 एम एल जो है पाइप में रनिंग करता होगा, इधर से जाता है फिर इधर से ये प्रोसेस चलता रहता है ताकि इसमें जो हीटिंग का प्रॉब्लम एकदम सॉल्व हो सके। यहाँ पे जब आता है गाड़ी जितने स्पीड से रन करेगी उतना स्पीड से ऑयल जाएगा और आएगा। तो उससे क्या होता है कि हीटिंग का प्रॉब्लम कंप्लीट सॉल्व करने का ये एक मतलब प्रोसेस होता है। इधर से जाता आता है तो कंप्लीट इसमें बारह सौ एम एल यहाँ पे दिख पा रहा होगा। चलिए कूलर को नीचे लेते हैं, फिर आपको हम डिटेल में समझाते हैं कैसे क्या क्या work होता है। तो दोस्तों ये यहाँ से खुल गया है, अब इसको हम बाहर ले लेते हैं। तो ये खुलने के बाद कुछ इस तरह से इसका मैकेनिज्म है। यहाँ पे एक जाली लगी हुई है और ये जो दिख रहा है प्रोसेस इसका एकदम कंप्लीट रेडी वाटर की तरह है। ये देखिए इसके अंदर कंप्लीट ऑयल जाता है, इधर से भी और इधर से भी देखिए। और इसका इनपुट और आउटपुट साफ दिखा देते हैं। यहाँ पे आपको पार्ट नंबर दिख पा रहा होगा, ये इसका पार्ट नंबर है। तो ये जो है ये इसका लाइन बना हुआ है। ये देखिए एक लाइन, दो, तीन, चार लाइनें बना हुआ है। चारों में ऑयल का कंप्लीट जो इसके अंदर हीटिंग का प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए इधर से एक जाता है, इधर से आता है। तो कौन सा आउटपुट पाइप है, कौन सा इनपुट पाइप है, उसके बारे में आपको हम बताते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपको डबल पाइप दिख रहा होगा। एक ये पाइप है जो क्लच कवर से ऊपर होते हुए है और एक नीचे गियर बॉक्स वाले चेम्बर पे लगा हुआ है यहाँ पे। तो ये जो हमारा है आउटपुट, इधर से हमारा ऑयल जाता है ऑयल कूलर में इधर से, और इधर से इनपुट होते हुए नीचे यहाँ पे कूल होके नीचे जाता है। तो ये पाइप को open करते हैं, फिर आपको हम बताते हैं। इधर से ऑयल जो यहाँ पे सबसे पहले फ़िल्टर है, तो फ़िल्टर इसको क्लियर करता है ऑयल को, जो अच्छा ऑयल होता है ऊपर पहुँचाता है, बाकी डस्ट वगैरह यहीं अपने जगह पे ऑब्जर्व कर लेती है ताकि इसका जो डस्ट वगैरह ऊपर ना जाए और पाइप वगैरह ब्लॉक ना हो जाए। तो ये दस एम एम जो टेन एम एम का एक बोल्ट है इसको open करते हैं और नीचे का भी open करके हमको दिखा देते हैं कंप्लीट डिटेल में। तो ये जो टेन एम एम का नट है इसको open करना है।
और चारों तरफ ओरिंग लगा होता है, इस तरह से ओरिंग होता है। अब इसको एकदम ध्यान से रखें ताकि ये कहीं से गुम ना हो जाए। ये खुल गया और देखिए यहाँ से ये ओपन हो गया और पाइप में अभी कंप्लीट ऑयल भरा हुआ है। इसको इधर से ले लेते हैं। ये हमारा है इनपुट, ये देखिए ये पाइप हमारा इनपुट है। अब आउटपुट वाले पाइप को खोलते हैं इस जगह से, यहाँ से, यहाँ पे एक टेन एम एम का नट लगा हुआ है, तो यहाँ से भी इसका जो नट है ओपन कर लेते हैं। शायद आपको कैमरे में दिख पा रहा होगा, नीचे के ओर होता है, तो इसको यहाँ से नीचे खोल लेते हैं। ये खुल गया। बहुत से बार क्या होता है कि ये बोल्ट स्लिप हो जाता है, मैंने देखा है। ये देखिए ये ओपन हो गया। ये हमारा था input output input shaft, sorry, इधर से ऑयल हमारा जाता है कूल होके। तो देखिए कहाँ कहाँ पे हॉल है और इसको पाइप को कंप्लीट लेते हैं। फिर जो बहुत से भाई के पास 180 ओल्ड वाला है या फिर 160 ओल्ड वाला है, कमेंट ना करें, इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल में बता देंगे कि उन सब बाइक में ये जो फिटेड हो पाएगा या नहीं हो पाएगा। तो चलिए इसको बाहर लेते हैं, फिर आपको डिटेल में बताते हैं। दोस्तों दोनों पाइप को मैंने ओपन कर लिया है। देखिए इसमें जो मैकेनिज्म सारा किस तरह से वर्क करता है, ये सिर्फ ऑयल से जो होता है ठंडा होता है। यहाँ पे इसमें देखिए इसमें कितने सारे जाली लगा हुआ है और ये एक इधर से इनपुट है और एक इस पे आउटपुट बना हुआ है। नॉर्मल देखिए यहाँ पे हॉल आपको दिख पा रहा होगा, देखिए इसमें अभी भी ऑयल भरा हुआ है। तो इससे आपको ये समझ में आ रहा होगा कि इसमें और कोई मैकेनिज्म नहीं, या ना फिर इसमें आप कूलेंट वगैरह यूज कर सकते हैं। इसका जो सिर्फ काम करता है एयर से ये ठंडा पड़ता है और फिर इसी तरह से मैकेनिज्म काम करता है। अब बात करते हैं इसमें जो नॉर्मल बाइकों में फिट हो पाएगा या नहीं हो पाएगा, तो नॉर्मल बाइक में फिट हो जाएगा। मैं बहुत जल्द इसके जो 160 नॉर्मल वाला वर्जन, टू भी वाला वर्जन, उसमें इसको असेंबल करके दिखाऊंगा किस तरह से उसमें असेंबल किया जाता है। कहीं से कोई एक्स्ट्रा हॉल करने की ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी। जो उसमें एक उसमें भी कूलर लगा होता है, कूलेंट लगा होता है इस तरह से सिर्फ पाइप हीटिंग का, बट उसमें जो इस तरह से जाली वाला कूलर नहीं होता है, सिर्फ उसमें ऑयल फिल्टर इधर से उधर ऑयल का ट्रांसफ़र करना सिर्फ उसी तरह से लगा होता है। हेड और मैग्नेट साइड के चैम्बर में टाइट होता है। तो कंप्लीट उसमें भी डिटेल में बात करेंगे, तो इसके बारे में आपको समझ में आ ही गया वो किस तरह से हमारा कूलेंट वर्क करता है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। और इसके रिलेटेड कहीं भी आपको वीडियो चाहिए तो वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं। और इसको ओपन करके आपको तो दिखा ही चुके हैं, कहीं से इसमें कुछ नहीं है, सिर्फ एक पाइप से ऑयल जाना और दूसरे से ऑयल आना और इसके अंदर ऑयल ठंडा होता है। और 1200 एम एल के बारे में तो आपको समझ में आ ही गया होगा कि इसमें 200 एम एल के करीब रह जाता है मोबिल, बाकी एक लीटर जो है इंजन में वर्क करता है। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। यही ऑयल कूलेंट हम असेंबल करेंगे 160 में और आपको हम डिटेल में दिखाएंगे कैसे कहाँ पे क्या चीज़ असेंबल करना है, तो उसके लिए वेट करिए। और इसी तरह से पर डे टेक्निकल वीडियो लाते रहते हैं। बी एस सिक्स के ऊपर ज़्यादा वीडियो आएगी क्योंकि उसमें थ्रोटल बॉडी और एफ आई के बारे में डिटेल में बात करेंगे। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching.